कि है कि हलो स्रेंट्स हाँ उम्मीद करता हूँ कि आप सब बहुत खुश और बहुत सुस्त होंगे इस्ट्रेंट्स आज हमारा जो है बीसिये फोस्मिसर में सब्जेक्ट है बिज्व बेसिक और आज का जो हमारा जो टॉपिक है वो है बाउंट एंड अनबाउंट कंटोर इं तो बाउंट कंटोर वो होते हैं कि जिन कंटोर को हम डेंटा सोर्स और डेंटा फ्री के दो बाउंट करते हैं देखते हैं Bound Contour are used to display Enter and update values क्या किसी युश करते हैं Value को Enter करने की Update करें From Fields and Our Database यसा मना मदब Field of Source के दुआरा Bound Contour इसके दोज़ता It is Permanently Bound और Connected to a Data Source जैसे दो यह आपके दो चीज़े हैं एक तो है आपका Data Source और यह आपका Field We drop a data control on the form Configure its database connection Assign Source Table Query and View देखिए इसका बहुत तरी जो एक सही example मैंने भी आपको Part 1 और Part 2 Data Connection कैसे होता है मैंने इसमें MS Access का यूज किया था और हमने आपको ADODC का यूज करके Data Grid Control में हमने data को insert करना मैंने आपको बढ़ाया था तो समयर्स इसमें हमने क्या किया था इसमें 3 text box लिये थे और हमने ADODC Control लिया था Data Grid Control लिया था तो हमने text box में value इंटर कर रहे तो उन values को ADODC के ADODC के दवारा हमने Data Grid Control पर show कराया था तो हमने उसमें स्ट्वेट्स आपके धाल दोगा मैंने MS Access में पहले database बनाया और उसके बाद फिर मैंने क्या किया फिर मैंने ADODC और Grid Control और इन तीनों को आप उसमें मैंने Control कर आया किसके दौरा Data field और data source के दौरा हमने क्या कि हमने सबसे पहले क्या कि ADODC Control है ADODC Control को हमने क्या किया Data Grid Control की property में जाके उसके data source में हमने select कि ADODC 1 वैसे ही जो हमें 3 text लिया थे text 1, text 2, text 3 उसमें हमने क्या लिया था data source और data field यादि data source में हमने क्या लिया ADODC 1 और data field में हमने क्या लिया student का roll number marks और उसकी जो भी सारे fields है data source में क्या लेते हैं data source के दौरा data जो है उस control में शोकर्मा है data field मतलब उसकी field की value क्या है हम क्या करते है data source data field के दौरा हम क्या करते हैं आप उसमें सभी control को bound करते हैं उसकी examples क्या है text box, check box, combo box data grid control जैसे मैंने अब पताया data field और data source ठीक है तो यह क्या थे यह properties जाके बिलते हैं यह control है लेकिन यह properties में होते हैं जैसे कि text की property में थे data field और data source वैसे ही data grid control की property में थे आपका data source जो हमने source में source में हमारा LUDC का use करके हमने data MS access sales शो कराया था किसमें data grid control में तो ऐसे control जिनको हम data source data field के द्वारा हम bound कर देते हैं वो हमारे bound control करते हैं यह example है label, text box, check box, combo box, data control, data field and data source तो these are the bound control करते हैं unbound control की देखते हैं unbound control does not have a data source इसमें data source का use नहीं करते हैं ADODC का use नहीं करते हैं data is bounded through coding which provides flexibility to the control हम क्या करते हैं coding के दोरा हम मतलब जो flexibility है उसको connection है वह हम बनारे request करते है these are used to display किस लिए information के लिए lines के लिए rectangles and pictures इसके लिए हम use करते हैं ms-place grid control data grid control ms-place grid control custom control होता है और इस control में हम data table के format में दिखाते हैं अब हम इस control में data direct कर सकते हैं अगर हम इस control में अगर कोई वगार पहलो दिखाने है तो मैं इसकी प्रॉपर coding करने पड़ेगी है तो उसको आप देखके इसके notes तनाए और उसको आप अच्छे से तज्यार करें thank you very much कि अच्छे कि अच्छे कि अच्छे कि अच्छे